हाई गाइस प्लीज लाइक और सब्सक्राइब लाइक वीडियो तो आज हम चल रहे है डेली टु खाटु श्याम बाबा के दर्शिन करने राजस्थान यह वाल वो बस मैंने बुब की गुडगाउं से और यह बस सीधा आपको उतारेगी खाटु श्याम बाबा के मंदिर के जस्ट पांसो मीटर पास में सो अभी रात का टाइम है ज्यादा कुछ दिखानी पाऊंगा और यह हम पहुचे रस्ते में रिंगस और यहां से मंदिर रह जाता है 18 किलो मीटर के आसपास और यहां से लोग निशान भी उठा के लेके जाते हैं तो चलो अभी वेट करते हैं यह जस्ट मंदिर तक पहुषने का फिर उसके बाद आपको बताता हूँ वहां पर क्या क्या चीजे हैं सकते हो कहां रह सकते हो तो यह मैं यहां पर बस से उतर गया और यह मैं अब दरशन मंदिर जो है मंदिर के पास जा रहा हूँ और सुबह का टाइम है तो काफी खाली है आदर्वाइज यहां पर एक आदशी वाले दिन पैर रखने की भी जगे नहीं मिलती इतनी भीड होती है यहां पर इवन कोई धरमशाला भी नहीं होती जो आपको मिल जाए मतलब और अकेले बंदे के लिए तो वैसे भी यहां पर ध प्रवाइज ब्लब आएगे और यह गलियां है यहां कि आप किसी भी गल्य में अंदर निकलोगे तो आप कही ना कही में मंदिर के रास्ते पर मिल जाओगे तो कभी भटक भी जाओ या तो आप किसी से पूछ लो कि मंदिर कहां पर है वरना आप इन गलियों में से होकर भी जा सकते हो खेर मुझे तो आदत हो चुकी है तो ये है रादे की अवेली और ये है बहुत एक्सपेंसिव है पर दे का इसमें प्राइस कम से कम होगा रूम का 4500 प्लस GST 18 बर्जन तो आपको पड़ेगा साढ़े पांच 6,000 के बीच में फैमिली के साथ आओ तो यहाँ पे आप रह सकते हो अदरवाइस फैमिली के साथ काफी AC की धरमशाला भी है वहाँ पे भी आप स्टे कर सकते हो लाइक मैं और मेरे फ्रेंड्स आते तो AC धरमशाला में ही स्टे करते है तो यह रस्ता निगल पड़ा मंदिर के लिए अभी खाली है काफी क्योंकि मैं मंडे को गया था और वीक डेज में हाँ यह वैसे भी खाली रहता है लेकिन साटड़े संडे बहुत बीड होती है यहां पर यहां पर सारा शॉपिंग आप का मतलब बाबा का श्रिंगार और यहां पर प्रशाद सब कुछ ले सकते हैं यह शॉटकट रास्ता है मंदिर पर जाने के लिए और यह सीधा हमारी दरमशाला पर निकलता है तो अभी सुबह का टाइम है मैं आया हूं मुझे शायद दरमशाला मिलेगी भी नहीं यह लेफ्ट में मेरी दरमशाला है क्योंकि यहां पर जो भाई है वो उठते ही 8-9 बजे और मैं यहां पर 6 बजे पहुँच चुका हूं यह में मंदिर के लिए गेट यहां पर चपल भार ही उतरवा देंगे आपकी तो चपल कई ऐसी प्रशाद वाली जंगें पर उतारिएगा या फिर कोई जंगें अपनी देखकर उतार लेना चलो आओ यहां से चलते हैं मंदिर में अंदर यह 16 लाइने है आट लाइने उस तरफ है आट लाइने इस बाबा के दर्शन यहां पर भी हो जाएंगे यह साइड में आप जितनी भी शॉप्स देख रहे हैं सारी प्रशाद और यहां पर आप मोर पंक और पानी की बॉटल वगएर अगर आपको प्यास लगी है तो यहां पर यहां पर भी कुछ होटेल्स है और यह सामने आप आप दर्शन कर सकते हैं लेफ्टेंट साइड में पहले जो था जिग-जैग वाला रास्ता था तब दर्शन जो है बिल्कुल सामने से होते हैं लेकिन बीड बहुत जादा यहां पर बढ़ रही है तो इस वजह से इन्होंने सोला लाइनों में इसको डिवाइड कर दिया है ताकि लोग चलते चलते धर्शन कर सकें एक चीज जो मिरको यहां पर पसंद नहीं आती वो है लोग प्रशाद और फूल फेकते हैं फेकने से उन्हें लगता है कि वो प्रशाद बाबा को चड़ जाएगा या फिर फूल जो हमको चड़ जाएगे बट वो बहुत गलता है आप ऐसे फेक के अपमान कर रहे हैं तो किसी भी मंदिर में जाओ तो ऐसे फूल और प्रशाद ना फेके यह है सबसे राइट साइड वाली लेन जो की आल्मोस्ट खाली मिलती है तो मैं एडवाइस करूँ है कि अगर आप कभी जाते हैं तो सबसे राइट साइड वाली ले होती है यह दूसरी आर्थी का टाइम है जो कि साढ़े साथ के अराउंड होगी तो अब यहां पर रुका में एप्रॉक्षिमेटली 10-15 मिनट फिर उसके बाद आर्थी स्टार्ट हुई तो फिर आम आर्थी में अंदर गए बाबा के दर्शन किये और कुछ ऐसा बाबा का श्रिंगार होता है और ऐसे आपको दर्शन देखने को मिल सकते हैं यह मैं फिर शाम को आया दुबारा यहां पर क्योंकि एक बार से मेरा तो मन भड़ता है नहीं दर्षान करने को एक दिन में मैं हम साथ बार दर्षान कर चुका हूँ भस दीवानगी ऐसी है कि बाबा के पास ही रहो और उन्हें बस अपने साथ ले चलो बट वो चीज पॉसिबल हैनी सो यह वहां से राइट साइड से एक्जिट का है यहां से हमने एक्जिट किया अब यह अगले दिन सुबह वापसी मैं जा रहा हूं वापिस दिल्ली बस करके यह देख रहे हो आप सारी धरमशाला गैस्टाउस यह सारे हैं यहां पर तो आपको कूलर वाला पंके वाला एसी सबसक्राइब हो आपो गैस्ट हाऊस यहां पर मिल जाएंगे सस्ते से सस्ता और महंगे से महंगा यह वुःस धरमशाला आपको मिल जाएंगे यहां पर राजस्तान में है सीकर डिस्ट्रिक्ट है और खाटू जगे का नाम है तो इसी लिए इनको खाटू वाले शाम जी कहां गया है कि यह खाटू में है मंदिर इनका और यह सावर्या धरम चाला कि काफी अच्छी धरम चाला है लेकिन यह सिर्फ जो है फैमिली वालों को ही रूम नेते हैं सिंगल लोगों को लिए रूम नेते हैं यह आ गई हमारी बस यह बस मैंनी की थी यात्रा से और यह बस जो है नवीन काफी अच्छी बस मुझे लगी इस पेशियस थी और काफी नीट एंग बस थी तो वहां से आप वापसी आए यह आपको दिली छोड़ देगी कश्मीरी गेट अगर कश्मीरी गेट नहीं जाना चाहते हो तो आप गुडगाओं जाना चाहते हो तो आप गुडगाओं तक बिशियो मैंने प्रापर मन से वनाई है इस थी लाइक जाए प्लीज लाइक शब्सक्राइब और कि शेर यह फीडबाग तो वहां से व हुड़े प्लीजार्य सब्सक्राइब तो प्लीज भीर न गन्ड़ेट तब तक के लिए टे कर आफ ये अव्यर्सियर आफ यरस्व ग बाइ